How to fix automatic unlock problem in any Realme series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है आ, अपने जो डिवाइस में, ठीक है, ये जो प्रॉब्लम है उसको कैसे फिक्स कर सकते हैं, Automatic Unlock Problem. तो इसमें होता क्या है दोस्तों, आप जब भी अपने फ़ोन को अपने पास रख लेते हैं तो स्क्रीन लॉक सेट करने के बावजूद आपके जो स्क्रीन है वो ऑटोमेटिक अनलॉक हो जाते हैं। तो ऐसा क्यों है और कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो करें, आपका Automatic Unlock Problem फिक्स्ड हो जाएगा आज के इस वीडियो को देखने के बाद। ठीक है, कई बार दोस्तों हमें अनजाने से सेटिंग इधर उधर हो जाते और कुछ सेटिंग जो है दोस्तों उसके वजह से हमें प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो आप दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखें, ठीक है, प्रोसेस को फॉलो कीजिए, प्रॉब्लम फिक्स्ड हो जाएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon को क्लिक करें ताकि आपको जो latest update है वो मिल सके। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें जाना है सेटिंग पर, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। ठीक है, नीचे आपको मिलेगा सिक्योरिटी का ऑप्शन। तो कहाँ पे है सिक्योरिटी, सिक्योरिटी तो ये रहा। सिक्योरिटी पर जाने के बाद आपको मिलेगा स्मार्ट लॉक, अपने मोबाइल के पासवर्ड को भर देना है। उसके बाद ऑन बॉडी डिटेक्शन को जाके बंद कर देना है। तो ये जो ऑन हो जाते हैं ना दोस्तों, उसके बाद आपका जो फ़ोन है वो ऑटोमेटिक अनलॉक हो जाएगा। देख सकते हैं आप यहाँ पर keep your device unlock while it's on you. ठीक है, तो इसके वजह से दोस्तों जो है आपके फ़ोन ऑटोमेटिक अनलॉक होते रहते हैं। तो आपको जाके क्या करना है, उस बटन को बंद कर देना है। बंद करके आपका स्मार्ट लॉक भी ऑफ हो जाएगा। स्मार्ट लॉक जैसे ऑफ होगा आपका Automatic Unlock Problem फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो बस ये है दोस्तों सॉल्यूशन। और इसके बाद देखिएगा आपका जो लॉक है वो हमेशा के लिए यहाँ पर सेफ्ट हो जाएगा और आप जब भी फ़ोन को अनलॉक करने की कोशिश करेंगे तभी आपके फ़ोन अनलॉक होगा। ठीक है, तो वो सेटिंग को जाके दोबारा से इनेबल मत कीजिए, वरना दोस्तों Automatic Unlock Problem आपको आते रहेगा। ठीक है, और दोस्तों साथ ही साथ अगर आपके जो प्रॉब्लम है यहाँ पर फिक्स ना हो तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद ये प्रॉब्लम फिक्स्ड हो जाएगा। और दोस्तों उसके बाद भी अगर ना हो तो एडिशनल सेटिंग पर एडिशनल सेटिंग पर जाके दोस्तों आप अपने फ़ोन को रीसेट कर लीजिए। ठीक है, इरेज ऑल डेटा करके फैक्ट्री रीसेट कर दीजिए तो कम्प्लीटली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको इतना तक सॉल्यूशन करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने अब बस आपको एडिशनल सेटिंग बता दिया है। लेकिन जो मैंने आपको सेटिंग बताया उसको फॉलो करें तो Automatic Unlock Problem फिक्स्ड हो जाते हैं। ठीक है, तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.